अक्सर लोग यही सोचते हैं कि केवल शहर में ही बिजनेस किया जा सकता है, परंतु आज ऐसा नहीं है। आप किसी भी छोटे गांव में कोई भी बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं, वहां आपका बिजनेस काफ़ी ज़्यादा चलने वाला है। इसके लिए बस आपके पास कुछ पैसे होने चाहिए। इसके अलावा आपको अपने गांव से रिलेटेड कुछ जानकारी होनी चाहिए कि आपके गांव में किस प्रोडक्ट की या किस प्रकार के सामान की ज़्यादा ज़रूरत है, जिसके लिए लोग बाहर जाते हैं और अपना समय और पैसा दोनों खर्च करते हैं। अगर उनकी डिमांड आप समझ गए तो आपका बिजनेस चलने से कोई नहीं रोक सकता। दोस्तों, हमेशा से ही ऐसा होता आ रहा है कि लोग काम की तलाश में शहर निकल जाते हैं और अपने घर वालों से दूर रहने लगते हैं और वहां पर काम भी 10 से पंद्रह हजार या बीस हजार रुपए मिलते हैं। उनमें से आधा पैसा तो वो अन्य खर्चों में ही लगा देते हैं, बचता कितना है, सिर्फ 7 से आठ हजार रुपये पर महीने। लेकिन दोस्तों, अगर हम गाँव में कोई बिजनेस कर लें तो हम शहर की अपेक्षा ज़्यादा कमा सकते हैं। अगर अगर हम गांव में कोई भी स्मॉल बिजनेस, छोटे से छोटा बिजनेस भी स्टार्ट करेंगे तो हर महीने बीस पच्चीस हजार रुपये तो कमा ही लेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं गांव में चलने वाले कुछ ऐसे 10 बेहतरीन बिजनेस आइडिया जिसे आप गांव में स्टार्ट कर सकते हैं और अच्छी खासी आमदनी भी कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये बिजनेस काफ़ी यूनिक बिजनेस है, ये बिजनेस हमेशा चलने वाले बिजनेस है। गांव में इन बिजनेसों की आज के समय में खूब डिमांड है और लाइफ टाइम ये डिमांड बनी रहेगी। तो वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखिएगा जिससे कि आपको ये बेहतरीन बिजनेस की जानकारी आपको मिल पाए और इनमें से कोई भी बिजनेस आप स्टार्ट करके अपना बिजनेस स्टार्ट करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। नंबर वन, फूलों की खेती का बिजनेस। जी हाँ दोस्तों, ये हमारी लिस्ट में पहले नंबर पर है क्योंकि ये खेती से जुड़ा बिजनेस, ये गांव में हर कोई कर सकता है, इसलिए हमने इसे फर्स्ट नंबर पर रखा है क्योंकि फूलों की खेती करना है। अगर आपके पास कुछ थोड़ी बहुत खेती है तो आप इस बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं। आज के समय में आप देखेंगे कि कोई भी त्योहार हो, जन्मदिन हो, पार्टी हो, शादी हो या कोई सालगिरह हो या फिर कोई धार्मिक प्रोग्राम हो, वहां पर आप देखेंगे कि फूलों की जरूरत पड़ती ही रहती है। तो ऐसे में मार्केट में भी फूलों की डिमांड ज़्यादा तेजी से बढ़ रही है। अगर आपके पास थोड़ी सी ज़मीन है तो आप फूलों की खेती कर सकते हैं। फूलों की खेती से आपको अन्य फसलों की अपेक्षा डबल प्रॉफिट हो सकता है। नंबर टू, हेयर सैलून का बिजनेस। दोस्तों, महिला के साथ साथ पुरुष भी अब फैशन के मामले में आगे निकल चुके हैं। आज शहर हो या गांव, हर व्यक्ति अच्छा दिखना चाहता है और हेयर सैलून का बिजनेस आपके लिए बेस्ट बिजनेस साबित हो सकता है अगर आप 2023 में इस बिजनेस को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, हेयर सैलून बिजनेस स्टार्ट करने के लिए आपको हेयर कटिंग आनी चाहिए। अगर हेयर कटिंग नहीं भी आती है तो भी इस बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपना खुद का सैलून खोलना होगा, उसमें दो चार कुर्सी और वीआईपी सामान रखने होंगे। साथ में अपने दुकान को या अपने सैलून को अट्रैक्टिव दिखाने के लिए उसमें कुछ सजावट करने की भी जरूरत पड़ेगी। इस बिजनेस को आप मात्र पचास हजार रुपए की लागत से भी स्टार्ट कर सकते हैं। नंबर थ्री, दोस्तों आजकल फैशन के दौर में सजने संवरने में गाँव की महिलाएं शहर की महिला से कम नहीं है।
लेकिन गांव में शहर के मुकाबले ब्यूटी पार्लर की संख्या बहुत कम है, इसलिए महिलाओं को काफी ज्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। गांव में अगर महिलाओं को कोई शादी पार्टी अटेंड करना होता है तो उन्हें ब्यूटी पार्लर के काम के लिए शहर या फिर किसी बड़े कस्बे में जाना पड़ता है, जिससे उनका समय भी खर्चा होता है, साथ में पैसे भी खर्च होते हैं। दोस्तों, अगर आपको ब्यूटी पार्लर का काम आता है, यदि आप कोई महिला है, आपके घर में किसी को ब्यूटी पार्लर का काम आता है, तो आप अपने गांव में ब्यूटी पार्लर का काम स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आप ब्यूटी पार्लर के काम को शहर की अपेक्षा या कस्बे की अपेक्षा कुछ सस्ते दाम में करके देंगे तो आपके कस्टमर्स स्टार्टिंग में जल्दी बन जाएंगे। नंबर फोर पर जो बिजनेस है, हार्डवेयर शॉप बिजनेस। दोस्तों, गांव में छोटे-छोटे काम करने वाले लोग ज्यादा होते हैं, जैसे कि कारपेंटर, मैकेनिक, प्लम्बर आदि। इसलिए हार्डवेयर की मांग दिनों दिन बढ़ती जा रही है और हार्डवेयर की दुकानें कम होती हैं <clears throat> और गांव में हार्डवेयर की दुकान कम है। ऐसे में अगर गांव में आप हार्डवेयर शॉप करना चाहते हैं तो ये आपके लिए बेस्ट बिजनेस साबित हो सकता है। हार्डवेयर के अंतर्गत चेन, रस्सी, स्टेपल, तार, पेच, पाइप व अलग-अलग प्रकार के कील, हथौड़े, प्लास, टेप व लोहे के व कृषि से रिलेटेड आप सामान रख सकते हैं। शुरुआत में आप उन्हीं चीजों को रखें जिसकी डिमांड ज्यादा हो और बाद में धीरे-धीरे अपने बिजनेस को ग्रो करने के लिए आप और भी सामान को रख सकते हैं। नंबर फाइव, ई रिक्शा या ऑटो बिजनेस। दोस्तों, गांव के लोग ज्यादातर पैदल जाते हैं। गांव में परिवहन का विकल्प बहुत कम है शहरों के मुकाबले। ऐसे में अगर आप ई रिक्शा या ऑटो का बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो ये भी आपको बहुत ही कम खर्चे में ज्यादा प्रॉफिट देने वाला है। तो आज के समय में आप देखेंगे कि गांव में जो आने जाने की समस्या है वो काफी ज्यादा बनी ही रहती है। तो अगर आप अपने गांव में ऑटो रिक्शा खरीद लेते हैं तो हर दिन आप पाँच सौ से छह सौ रुपए तो कमा ही लेंगे। नंबर सिक्स, छोटा लोन का बिजनेस। कि आप सब जानते हैं कि गांव के लोगों के पास पैसे नहीं होते हैं या कम होते हैं और उन्हें हर सीजन में कृषि कार्य के लिए पैसों की भी जरूरत पड़ती है। तो ऐसे में उनकी जरूरत को पूरा करने के लिए आप गांव में एक छोटा लोन का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। आप देखेंगे कि गांव में आज के समय में पर मंथली तीन परसेंट से लेकर दस परसेंट तक ब्याज पर लोन दिया जाता है। अगर अगर आप गांव में किसानों को कम ब्याज पर ऋण देंगे तो आपका यह बिजनेस काफी ज्यादा चलेगा, साथ में आपको भी प्रॉफिट होगी। Number seven, medical store. दोस्तों, यह एक बहुत ही बेहतरीन बिजनेस आइडिया आपके लिए साबित हो सकता है 2023 के लिए। यह एक ऐसा बिजनेस है जो 24 घंटे 12 महीने चलता है। दोस्तों, यह बिजनेस एक ऐसा बिजनेस है जिसमें कस्टमर दूसरी दुकानों की तरह जैसे कपड़े, सब्जी इत्यादि में रेट कम करवा लेते हैं, लेकिन इस बिजनेस में रेट कम नहीं करवा पाएंगे। और आपको यह मालूम भी होगा कि जो मेडिकल से रिलेटेड मेडिसिन होती है, अगर प्राइस पचास रुपए है तो इसकी मात्र कीमत दस रुपए से पंद्रह रुपए के बीच में आती है। तो आप समझ सकते हैं कि इनमें आपको कितना प्रॉफिट हो सकता है।
नंबर एट, सीजनल बिजनेस। दोस्तों, कुछ ऐसे भी बिजनेस होते हैं जिसे आप विशेष समय पर या विशेष सीजन में ही कर सकते हैं, उन्हें हम सीजनल बिजनेस कहते हैं। जैसा कि होली के समय में आप रंगों का बिजनेस कर सकते हैं, रक्षाबंधन के समय में आप राखी का बिजनेस कर सकते हैं, दिवाली के समय में आप पटाखों का बिजनेस कर सकते हैं। इसी के साथ में आप गर्मियों में भी कई प्रकार के बिजनेस कर सकते हैं, ठंडियों में भी आप कई प्रकार के अलग-अलग बिजनेस कर सकते हैं। यह बिजनेस आप उन लोगों के लिए बेस्ट साबित हो सकता है जो छोटे लेवल पर बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं। नंबर नाइन, प्याज स्टोरेज का बिजनेस। जैसा कि आप सब जानते हैं कि गांव में प्याज की खेती कितनी अधिक मात्रा में की जाती है, लेकिन यह भी आप सभी को मालूम होगा कि जब हमारा फसल पकता है तो हमारी फसल की जो कीमत है बहुत कम होती है, वहीं पर कुछ दिनों के बाद में इसकी कीमत आसमान छूने लगती है। तो आप इसी चीज का फायदा उठा सकते हैं। आपको गांव में ऐसे ही प्याज स्टोर का बिजनेस स्टार्ट कर लेना है, जिसमें आपको कम रेट पर किसानों से प्याज को स्टोर करना है और जैसे ही मार्केट में इसकी मांग और कीमत बढ़ती है आप इसे सप्लाई कर दें। इससे आपको बहुत ही अच्छी प्रॉफिट होगी। आप प्याज के साथ में आलू और भी सब्जियां और दालों का भी संग्रह कर सकते हैं। नंबर टेन पर जो बिजनेस है दोस्तों, इसमें आपको किसी भी प्रकार के सामान खरीदने की भी जरूरत नहीं है और ना ही किसी रिस्क की। दोस्तों, यह बिजनेस है लेबर कॉन्ट्रैक्टर का बिजनेस। दोस्तों, कई बड़ी-बड़ी कंपनियां या फैक्ट्रियां ऐसी होती हैं जो एक-एक करके मजदूर नहीं ढूंढ पाती हैं। ऐसे में आप उन कंपनियों से संपर्क करके उनको मजदूर एकत्रित करके दे सकते हैं, जिनके लिए आपको कुछ पैसे मिलेंगे। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हमने आपको कुछ ऐसे दस बेहतरीन बिजनेस आइडिया बताए हैं जिसे आप गांव से स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें आपको बहुत ही अच्छी प्रॉफिट होगी। दोस्तों, ये बिजनेस ऐसे हैं जिसमें हम शहर जाने के मुकाबले गांव में करते हैं तो गांव में हम अच्छी प्रॉफिट ले सकते हैं। तो दोस्तों, आई होप कि ये बिजनेस और ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे होंगे। अगर आपको इनमें से कोई भी वीडियो अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तो आप कमेंट करके जरूर बताइए, जैसे कि मैं आपको उस बिजनेस से रिलेटेड एक डिटेल्ड वीडियो लेकर आऊं, जिससे कि आपको उसके बारे में एक डिटेल्ड जानकारी मिल पाए। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।